हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शीशपाल लीरा। आज मैं बात करूंगा आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में। आरोग्यवर्धिनी वटी के क्या क्या कर्म हैं और उसके क्या क्या फायदे हैं, आज इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आरोग्यवर्धिनी वटी एक आयुर्वेदिक औषधि है और ये आयुर्वेद में वटी कल्पना से तैयार की जाती है। इससे जो शरीर में जितने भी रोग हैं उसको खत्म करने की क्षमता है, इसलिए इसका नाम भी आरोग्यवर्धिनी वटी की है। आरोग्यवर्धिनी का मतलब है कि आरोग्य का वर्धन करने वाला, इसीलिए इसका नाम आरोग्यवर्धिनी वटी कहा है। इसका मतलब ये होता है कि रोगों को समाप्त करना। और इसी आरोग्यवर्धिनी वटी को रस भी कहा जाता है क्योंकि ये पारद और गंधक से तैयार की जाती है, जो कि कजली बनती है, इसीलिए इसे रस, आरोग्यवर्धिनी रस भी कहा जाता है। ये वटी हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाती है, दीपन, पथ्य, हृदय संबंधी रोगों को मल शोधन औषधीय कर्म से युक्त है। इसलिए इस आरोग्यवर्धिनी वटी का हर प्रकार के जुकाम, बुखार इत्यादि में और साथ ही साथ हर तरह के ज्वर में भी प्रयोग किया जाता है। अब आता है इसके घटक द्रव्य। सबसे पहले ये आरोग्यवर्धिनी वटी, ये वटी कल्पना है, इसलिए इसको आरोग्यवर्धिनी रस भी कहा जाता है। रस इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें पारद पड़ा होता है। तो इसमें शुद्ध पारद है, शुद्ध गंधक है, अभ्रक भस्म, ताम्र भस्म, हरड़, बहेड़ा, आंवला, शुद्ध शिलाजीत, शुद्ध गुग्गल, चित्रक मूल, कुटकी इत्यादि ये इसमें घटक द्रव्य पाए जाते हैं। अब आता है आरोग्यवर्धिनी वटी की मात्रा, क्या क्या इसकी डोज कितनी है। दोस्तों, इसकी डोज है 250 मिलीग्राम से लेकर 500 mg तक, मीन्स दो से चार गोली सुबह से लेकर शाम तक। इसको दूध के साथ ले सकते हैं या जल के साथ ले सकते हैं, या इसके कई अन्य रोग अनुसार इसके अनुपान भी बताए गए हैं। अब आता है इसके फायदे क्या क्या हैं। दोस्तों, आरोग्यवर्धिनी वटी का सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये मोटापा कम करने के लिए भी बहुत लाभदायक है और ये जो हमारे चर्बी जिसको कि फैट कहते हैं उसको भी कम करती है और हमारे शरीर के जो भी डाइजेस्टिव सिस्टम है इसको इम्प्रूव करती है। शरीर के जितने भी चैनल्स हैं जिसको स्रोतस बोलते हैं उसका शोधन करती है। हमारे हृदय को, हार्ट के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। लीवर सिरोसिस, फैटी लीवर और जॉन्डिस और हिपैटोमेगाली, इसको भी इसमें जिसमें कि लीवर का साइज जो है बढ़ जाता है, इसका इसमें बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है। और सभी प्रकार के ज्वर या बुखार जिस इस इस वटी से प्रयोग करने से नष्ट होते हैं। साथ ही साथ शरीर में किसी प्रकार का भी इन्फेक्शंस हो, चाहे वायरल, बैक्टीरियल या फंगल किसी टाइप का भी इन्फेक्शन हो, तो इस वटी का प्रयोग कर किया जा सकता है और इसमें बहुत अच्छा इफेक्ट मिलता है। और साथ ही साथ ये इम्यूनि इम्यूनिटी को भी इंक्रीज करती है और हमारी कई तरह से बीमारियों की रक्षा भी करती है। कई बार क्या होता है कि हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में विकृति होती है, चाहे वो शारीरिक विकृति हो ना हो या मानसिक वृद्धि भी रुक जाती है। इसी वजह से शरीर जो है हमारा निर्जीव लगने लगता है। इसलिए इस कंडीशन में इस आरोग्यवर्धिनी वटी का प्रयोग करना हमारे लिए बहुत अच्छा लाभदायक है। जो आरोग्यवर्धिनी वटी है, इसका मुख्य रोग अधिकार कुष्ठ में आता है। तो कुष्ठ रोग की जो शुरुआती अवस्था होती है, इसमें इसका प्रयोग करने से बहुत अच्छा लाभ होता है। कुष्ठ में स्किन से रिलेटेड जितने भी डिसऑर्डर्स आते हैं, उसको कुष्ठ कहा जाता है। हमारे शरीर में जो खून में जो अशुद्धियाँ होती हैं, ब्लड में अलग टाइप का इन्फेक्शंस होता है, इस वजह से क्या होता है कि हमारे शरीर में लाल रंग के चकत्ते पड़ जाते हैं, कई बार उनमें खारिश होती है और ज़्यादा खारिश करने से उनमें मवाद, जिसको कि पस भी कह सकते हैं, ये भर जाती है। इस कंडीशन में हम आरोग्यवर्धिनी वटी का यदि हम महामंजिष्ठादि अर्क या नीम छाल के साथ या चूर्ण के साथ लें तो उसका बहुत अच्छा इफेक्ट देखने को मिलता है। इसके साथ ये एलडीएल लो डेंसिटी लिपिड को कम करती है और हाई डेंसिटी लिपिड को बढ़ाती है। हाई डेंसिटी लिपिड जो है हमारे लिए अच्छा होता है और लो डेंसिटी लिपिड जो है हमारे हार्ट के लिए नुकसानदायक होता है, इसलिए इसको ये बैलेंस रखती है। जो हमारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं, तो कई बार क्या होता है कि वो ठीक से काम नहीं करती है और इसी वजह से हमारा जो है हार्मोनल इनबैलेंस होता रहता है, चाहे वो फीमेल्स हो या मेल्स हो, और इनके जेनिटल ऑर्गन्स है वो भी सही तरह से डेवलप नहीं हो पाते हैं। और इस कंडीशन में यदि हम आरोग्यवर्धिनी वटी का सेवन करें तो इसका बहुत अच्छा इफेक्ट मिलता है। साथ ही साथ पीलिया से लेकर स्प्लीन से संबंधित जितने भी रोग होते हैं, इसका इसमें बहुत अच्छा इफेक्ट मिलता है। अब आता है अनुपान। अनुपान का मतलब होता है कि इस औषधि के साथ हम कौन सी अलग सी औषधि या जल इत्यादि सेवन कर सकते हैं। सबसे पहले आता है गुनगुना पानी। हम इसको गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं, महामंजिष्ठादि क्वाथ के साथ ले सकते हैं, खदिरारिष्ट के साथ ले सकते हैं, कुमारी असव के साथ ले सकते हैं इत्यादि। अब ये अनुपान जो हैं, जैसे कि महामंजिष्ठादि काढ़ा है, खदिरारिष्ट है, कुमारी असव है, इन इनको एज, बल और डिजीज़ के अनुसार इसका प्रयोग होता है। जैसे महामंजिष्ठादि क्वाथ अगर हम सेवन करना हो तो या खदिरारिष्ट सेवन करना हो तो जितने भी स्किन से रिलेटेड डिसऑर्डर हैं उसमें इसका इसको सेवन कर सकते हैं। और कुमारी असव से पेट से संबंधित जितने भी रोग हैं, आरोग्यवर्धिनी वटी को हम कुमारी असव से ले सकते हैं। ये थी आरोग्यवर्धिनी वटी के बारे में छोटी सी जानकारी। आपको कैसे लगी? मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। धन्यवाद।